हेलो फ्रेंड, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel GK genius IQ में। आज के सेशन में हम 10 मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन करने वाले हैं जो कि आपके आगामी एग्जाम के लिए बहुत ही जरूरी है। और ये सारे के सारे क्वेश्चन सेलेक्टेड लिए गए हैं, प्रीवियस लिए गए हैं, कई बार एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन लिए गए हैं। तो ज़्यादा समय न लेते हुए आइए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। और आज के सेशन का हमारा पहला क्वेश्चन है, राष्ट्रपति डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम के आत्मकथा का शीर्षक क्या है? और ये चार ऑप्शन आपके पास, सही आंसर जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। और इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर है option D wings of fire. ये आपको हमेशा याद रखना है, राष्ट्रपति डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम की आत्मकथा का शीर्षक विंग्स ऑफ फायर है। और आपको ये भी पता होना चाहिए कि विंग्स ऑफ फायर के लेखक अरुण तिवारी हैं। ये भी आपको हमेशा याद रखना है कि विंग्स ऑफ फायर के लेखक अरुण तिवारी हैं। और यह किताब उन्होंने अंग्रेजी भाषा में लिखी थी, लेकिन आज के समय में इसे तेरह भाषाओं में अनुवाद किया गया है। ये भी आपको हमेशा याद रखना है कि यह किताब अंग्रेजी भाषा में लिखी गई थी और आज के समय में इसे तेरह भाषाओं में अनुवाद किया गया है। बहुत ही अच्छी किताब है दोस्तों, अगर मौका मिले तो ज़रूर पढ़िएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, ब्याज दर निर्धारित किया जाता है। और ये चार ऑप्शन आपके पास, सही आंसर जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। और इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन है वाणिज्य बैंकों द्वारा। ये आपको हमेशा याद रखना है, ब्याज दर वाणिज्य बैंकों द्वारा निर्धारित किया जाता है। वाणिज्य बैंक का नाम सुन के बहुत चक्कर नहीं होना है, कमर्शियल बैंक को ही वाणिज्य बैंक कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, भारतीय योजना का मूल उद्देश्य क्या है? और ये चार ऑप्शन से आपके पास, सही आंसर जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। और इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन सी रोजगार उत्पन्न करना। ये आपको हमेशा याद रखना है, भारतीय योजना का मूल उद्देश्य रोजगार उत्पन्न करना है। और आपको ये भी बता दें कि भारतीय योजना का मूल उद्देश्य किसी योजना के तहत भारत में रहने वाले लोगों को सहायता प्राप्त कराना होता है और लोगों के अधिकार एवं उनके जीवन यापन के लिए एक नई सोच को पैदा करना और उनकी सहायता करना होता है। ये भी आपको हमेशा याद रखना है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, राज्य में राष्ट्रपति शासन का अर्थ राज्य में शासन है। और ये चार ऑप्शन साहब के पास, सही आंसर जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। और इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन डी राज्य के राज्यपाल का। ये आपको हमेशा याद रखना है, राज्य में राष्ट्रपति शासन का अर्थ राज्य के राज्यपाल का होता है। और आपको ये भी पता होना चाहिए कि राष्ट्रपति शासन का प्रयोग हम तब करते हैं जब किसी कारणवश राज्य सरकार को भंग या निलंबित कर दिया जाता है और इस स्थिति में उस राज्य में राज्य के राज्यपाल का शासन हो जाता है, जिसे हम राष्ट्रपति शासन के नाम से जानते हैं। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, परमाणु ऊर्जा नियामक बोर्ड का मुख्यालय कहाँ है? और ये चार ऑप्शन आपके पास, सही आंसर जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए।
और इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन सी मुंबई, ये आपको हमेशा याद रखना है। परमाणु ऊर्जा नियामक बोर्ड का मुख्यालय मुंबई में स्थित है। और आपको ये भी पता होना चाहिए कि इसकी स्थापना 15 नवंबर उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में मुंबई में किया गया था। ये आपको हमेशा याद रखना है कि इसकी स्थापना 15 नवंबर उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में हुआ था। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। संतोष ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? और ये चार ऑप्शन से आपके पास सही आंसर जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। और इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन बी फुटबॉल से, ये आपको हमेशा याद रखना है। संतोष ट्रॉफी का संबंध फुटबॉल से है। और आपको ये भी पता होना चाहिए कि इस ट्रॉफी की स्थापना उन्नीस सौ इकतालीस ईस्वी में हुई थी। ये आपको हमेशा याद रखना है कि संतोष ट्रॉफी की स्थापना उन्नीस सौ इकतालीस ईस्वी में हुई थी। ठीक है दोस्तों, ऑप्शन ए पे बात कर लेते हैं। हॉकी भारत का राष्ट्रीय खेल है, ये भी आपको हमेशा याद रखना है कि हॉकी भारत का राष्ट्रीय खेल है। और हॉकी प्रथम विश्व कप की शुरुआत उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में हुआ था, ये भी आपको हमेशा याद रखना है कि हॉकी प्रथम विश्व कप की शुरुआत उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में हुआ था। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। फलों के रस के परीक्षण के लिए किस रसायन का उपयोग किया जाता है? और ये चार ऑप्शन से आपके पास सही आंसर जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। और इस प्रश्न का बिल्कुल सही answer option C sodium hydroxide, ये आपको हमेशा याद रखना है। फलों के रस के परीक्षण के लिए सोडियम हाइड्रोक्साइड का प्रयोग किया जाता है, ये आपको हमेशा याद रखना है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, यदि आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर प्लीज हमें सपोर्ट करें। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। इनमें से किस रोग का संबंध गंभीर रूप से सोच एवं याददाश्त खोने से है? और ये चार ऑप्शन से आपके पास सही आंसर जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। और इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन बी अल्जाइमर रोग, ये आपको हमेशा याद रखना है। अल्जाइमर रोग से सोच एवं याददाश्त खोने की संभावना बनी रहती है, ये आपको हमेशा याद रखना है। और आपको ये भी पता होना चाहिए कि यह रोग लगातार बढ़ने वाला रोग है और इस रोग में दिमागी क्षमता नष्ट हो जाती है, ये भी आपको हमेशा याद रखना है। और इसका इलाज मौजूद नहीं है, लेकिन इसे कंट्रोल किया जा सकता है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी पर्वत श्रृंखला मात्र एक ही राज्य में फैली है? और ये चार ऑप्शन से आपके पास सही आंसर जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। और इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन है अरावली, आपको हमेशा याद रखना है। अरावली पर्वत श्रृंखला मात्र एक ही राज्य में फैली है। और आपको ये भी पता होना चाहिए कि अरावली पर्वत भारत के राजस्थान राज्य में स्थित है, ये आपको हमेशा याद रखना है।
और यह पर्वत संसार की सबसे प्राचीन पर्वत श्रृंखला है, ये भी आपको हमेशा याद रखना है। अरावली पर्वत संसार की सबसे प्राचीन पर्वत श्रृंखला है, ये आपको हमेशा याद रखना है। ऑप्शन बी पे बात कर लेते हैं। अजंता एक गुफाओं का समूह है जो भारत के महाराष्ट्र राज्य में स्थित है और इसमें करीबन 29 चट्टानों को काटकर बौद्ध स्मारक गुफाएं बनाई गई हैं, ये भी आपको हमेशा याद रखना है। और इसे सन उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर के रूप में भी घोषित कर दिया गया है, ये भी आपको हमेशा याद रखना है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता की मुख्य विशेषता है, और ये चार ऑप्शन से आपके पास सही आंसर जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। और इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन है नगर योजना, ये आपको हमेशा याद रखना है। सिंधु घाटी सभ्यता की मुख्य विशेषता नगर योजना है। और सिंधु घाटी सभ्यता के प्रमुख केंद्र मोहनजोदाड़ो, कालीबंगा, लोथल और हड़प्पा है, ये आपको हमेशा याद रखना है। सिंधु घाटी सभ्यता के प्रमुख केंद्र मोहनजोदाड़ो, कालीबंगा, लोथल और हड़प्पा है। ठीक है दोस्तों, आज के सेशन में बस इतना ही। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर प्लीज हमें सपोर्ट करें। धन्यवाद।